नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल target 1 पे। मैं हूं अमृता और आज हम आप सभी के लिए सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान से जुड़े वो सारे महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं जो आप सभी के एग्जाम्स के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। इसके साथ हम क्वेश्चन से जुड़े हुए जो एक्स्ट्रा फैक्ट है या एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट है उनको भी जानेंगे, जिससे आप उनसे रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें जो एग्जाम्स में आपके आने वाले हैं। तो एक बहुत ही ज़्यादा एक इंटरलिंकिंग कॉन्सेप्ट के थ्रू हम आप सभी के सामने क्वेश्चंस लेकर आएंगे जो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होंगे आपके एग्जामिनेशन पर्पसेस से। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक, क्योंकि आज की सीरीज़ का एक एक क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम्स के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। लेकिन क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट करने से पहले एक जनरल इन्फॉर्मेशन आप सभी दोस्तों के लिए कि अगर आप भी हमारे साथ मिल करके जूनियर और प्राइमरी supertet की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel target 1। और अगर आप टेलीग्राम के माध्यम से हमसे इंटरैक्ट करना चाहते हैं, डेली क्वेश्चन, PDF और स्टडी मटेरियल लेना चाहते हैं तो ज़रूर जुड़े हैं हमारे telegram channel 2021 शिक्षक भर्ती के साथ में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये तो थी सामान्य सी जानकारी जिसके द्वारा आप अपने तैयारी के स्तर को और भी ज़्यादा व्यापक बना सकते हैं। चलिए तो शुरू, शुरू करते हैं आज की सीरीज़। आज हम बात करने वाले हैं स्टैटिक जीके विद अमृता। तो देखिए, जैसा कि स्टेटमेंट आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पे मेहनत आपको करनी है और तैयारी आपकी हम यहाँ पे करवाएंगे। तो बिल्कुल तैयार हो जाइए तैयारी के लिए। सबसे पहला जो क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। जब प्रकाश की किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में विचरण करती है तो वह झुकती है। तो आपको बताना है कि जब भी कोई डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में कोई भी जो रे है वो गुजरती है या ट्रैवल करती है तो वो किस तरफ बैंड होती है, आपको ये बताना है। ठीक है, अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो क्वेश्चन आप सभी के लिए इजीली अंडरस्टैंडेबल है, लेकिन अगर कोई इंग्लिश मीडियम का है तो उसे भी ये चीज़ uh, समझ में है, इसलिए दोनों ये मीडियम है, यानी बाईलिंगुअल मेथड से हम यहाँ पे चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए, चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। पहला ऑप्शन है अभिलंब की ओर और कम गति के साथ, दूसरा है अभिलंब से दूर और कम गति के साथ, और तीसरा है अभिलंब की ओर और तीव्र गति के साथ, और लास्ट है अभिलंब से दूर और तीव्र गति के साथ। ठीक है, अब नॉर्मल नॉर्मल की जो है, नॉर्मल जो आपको पता होगा, जैसे अगर, अगर आपने स्नेल्स लॉ देखा है तो ये देखिए, ये क्या है, ट्रैवल करिए, ये है डेंसर मीडियम और ये ये क्या है, रेयरर मीडियम। तो रे अगर यहाँ से आई, फिर यहाँ ट्रैवल करा उसने, फिर ऐसे गुजरी, तो ये डेंसर मीडियम है और ये रेयरर मीडियम है, ठीक है। डेंसर में आप कांच मान लीजिए कोई, ठीक है, और ये क्या है आपका एयर। तो अब यहाँ से जब यहाँ पे मूव करती है जो रे है, तो वो किस तरफ डिफ्लेक्ट होती है, बैंड होती है, आपको बताना है, ठीक है। नॉर्मल से दूर, नॉर्मल की तरफ, ज़्यादा स्पीड से या कम स्पीड से, तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है आपका वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि अभिलंब से दूर और तीव्र गति के साथ में, ठीक है। तो जैसा कि देखिए इसके पीछे छुपा हुआ कॉन्सेप्ट क्या है, इसको भी जान लीजिए। वो क्या है कि प्रकाश के अपवर्तन नियम के अनुसार, यानी कि जो लाइट का जो रिफ्लेक्शन का नियम है उसके अनुसार जब रिफ्रैक्शन का जो नियम है, लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन, उसके द्वारा जब प्रकाश किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन करती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है और विरल माध्यम में प्रकाश की जो चाल होती है वह सघन माध्यम की अपेक्षा अधिक होती है, ठीक है। तो जब भी कोई रे है, जब वो ट्रैवल करती है डेंसर से रेयरर मीडियम में, तो यहाँ पे उसकी जो स्पीड रहती है वो स्लो होती है। इसके पीछे लॉजिक है कि डेंसर मीडियम जिन एटम से मिलकर बना हुआ है, तो यहाँ लाइट जो होती है इसको ट्रैवल करने, क्योंकि स्पेस बिल्कुल भी नहीं होती, तो यहाँ ट्रैवलिंग में थोड़ी सी इनको यहाँ पे दिक्कत होती है। लेकिन ये जो रेयरर मीडियम है, यहाँ पे एटम्स काफ़ी दूर पे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे इसको ट्रैवलिंग में, प्रोपगेशन में यहाँ पे थोड़ी सी कम प्रॉब्लम फेस होती है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप सभी को ध्यान में रखना है। ध्यान में रखना क्या है कि जब भी कोई लाइट रे डेंसर से रेयरर मीडियम में ट्रैवल करती है तो वो हमेशा किस तरफ होती है, अभिलंब से दूर, ठीक है। नॉर्मल नॉर्मल जो होती है उससे थोड़ी सी दूर और, और ज़्यादा फास्टर स्पीड हो जाती है और ज़्यादा फास्टली प्रोपिगेट करती है रेयरर मीडियम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मेरे ख्याल से जो पहला क्वेश्चन था आप सभी को क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई डाउट अगर ऐसा है जो आपको नहीं समझ में आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला प्रश्न, सूरज की रोशनी को उसके संघटक रंगों में कौन विभाजित कर सकता है? तो कोई भी ऐसी चीज़ जो जो वाइट लाइट होती है, जो सनलाइट होती है, उसको उसको सेवन कलर्स में अगर डिफरेंशिएट कर दे, ठीक है, तो वो कौन सी चीज़ है जो ऐसा करने में सक्षम है? चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। ऑप्शन नंबर वन अपवर्तन, ऑप्शन नंबर टू परावर्तन, ऑप्शन नंबर थ्री प्रिज्म और ऑप्शन नंबर फोर है विकिरण। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्रिज्म, ठीक है। प्रिज्म एक ट्रायंगुलर ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। और प्रिज्म की सबसे बड़ी जो खास बात है वो ये है कि इसमें से जब सूर्य की रोशनी जब जाती है तो वो सात अलग-अलग, जैसे सूर्य की रोशनी यहाँ से गई तो सात अलग-अलग कलर्स में ये क्या होती है, डिफरेंशिएट हो जाती है, ठीक है। और इन कलर्स को क्या कहा जाता है, विबग्योर, ठीक है। अब विबग्योर के कलर्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, violet, indigo, blue, green, yellow, और ऑरेंज और ये क्या है, रेड, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो डिफ्लेक्ट करती है वो है आर और सबसे कम जो करती है वो है वी, ठीक है। चलिए थोड़ा सा देखिए एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में जान लीजिए कि सूर्य की रोशनी को उसके संघटक रंगों में विभाजित करने का जो काम है वो प्रिज्म कर सकता है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब प्रवेश करती है तो अपने पथ से विचलित हो जाती है और इसे ही अपवर्तन कहा जाता है। अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन, ठीक है। अब देखिए अपवर्तन के नियम के अनुसार जो आपतित किरण है यानी कि जो इंसिडेंट रे है वो अभिलंब यानी कि नॉर्मल से तथा आपतित किरण यानी कि रिफ्लेक्टेड रे तीनों एक ही समतल में स्थित होती है, यानी कि प्लेन में होना चाहिए, एक ही एक्सिस में एक ही प्लेन में होना चाहिए, ठीक है। ये जो होता है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण यानी कि जो साइन है तथा अपवर्तन कोण यानी कि देखिए साइन जो इंसिडेंट एंगल है और जो रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्शन का एंगल है यानी कि ये एंगल और ये एंगल ऑलवेज इक्वल रहता है, ये ऑलरेडी हमने डिस्कस करा हुआ है अपनी प्रीवियस वीडियोस में, ठीक है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जब किसी भी माध्यम में अपवर्तनांक जो कलर है, जो भिन्न भिन्न प्रकाश यहाँ पे नज़र आते हैं, जो यहाँ पे आप डिफरेंट कलर्स देख रहे हैं डिफ्रैक्शन के बाद, ठीक है, डिफरेंशिएशन के बाद, तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होती है, जो सबसे ज़्यादा वेवलेंथ जिस भी कलर की होती है, ठीक है, वो यहाँ पे किस कलर की होती है ये आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि यहीं से आपके क्वेश्चन कई बार रेलवे में आ चुके हैं। तो तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ बढ़ने के साथ ही अपवर्तनांक का मान भी है वो कम हो जाता है और इसी कारण जो लाल लाल रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है, यानी कि जो रेड कलर है वो सबसे कम वो डिफरे सॉरी डिफ्लेक्ट करता है और जो बैंगनी रंग है वो सबसे बैंगनी रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, ठीक है, डेविएशन, ठीक है। रेड कलर सबसे कम डेविएट करता है और जो बैंगनी कलर है वो सबसे अधिक डे, डेविएट करता है, यानी कि यहाँ जो डेविएशन है ये क्या होगा, वी होगा, और यहाँ जो डेविएशन कम है ये क्या होगा, रेड होगा, ठीक है। अच्छा, अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पे, ध्वनि गमन नहीं कर सकती, यानी कि जो साउंड है वो किसमें प्रोपगेट नहीं कर सकता, ये आपको बताना है। चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। ऑप्शन नंबर वन है द्रव, ऑप्शन नंबर टू है ठोस, ऑप्शन नंबर थ्री है हवा और ऑप्शन नंबर फोर है निर्वात। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर आपका निकल कर आता है वो है निर्वात यानी कि वैक्यूम, ठीक है। वैक्यूम इसलिए गाइस क्योंकि वैक्यूम जो होता है उसमें प्रोपेगेट करने के लिए उसे कोई मीडियम नहीं मिलता, जबकि आपको पता है कि ध्वनि जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं जिन्हें ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम की आवश्यकता होती है, ठीक है।
अच्छा, यहाँ से आपका एक और क्वेश्चन बन सकता है कि ध्वनि जो होती है किसमें सर्वाधिक तेज़ी के साथ में गमन करती है, तो वो होता है ठोस, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके साथ साथ क्रमशः यानी कि देखिए, यानी कि सबसे पहले जो है इजीली इजीली और फास्टली प्रोपिगेट करती है ठोस ठोस माध्यम में, और उसके बाद फिर वो अपने द्रव और द्रव के बाद गैसों में जो है ध्वनि की जो गति है वो क्रमशः कम होती चली जाती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है उच्च तापमान का सॉरी उच्च तापमान का मान कितना होता है जो मानव शरीर में सामान्यतः माना जाता है, यानी कि मैक्सिमम जो ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर है वो कितना होता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। ऑप्शन नंबर वन है 95 degree Fahrenheit, option number two 97 degree Fahrenheit, option number three 98.6 degree Fahrenheit और ऑप्शन नंबर फोर है 96.8 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो यहाँ जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट जो होता है ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर होता है। अच्छा, अगर आपसे सेल्सियस में पूछा जाए डिग्री सेल्सियस में, तो ह्यूमन बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो होता है 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ये। और जब भी शरीर का तापमान बढ़ता है तो बढ़ने के बाद इसे क्या कहा जाता है, बुखार कहा जाता है, ठीक है। और बुखार किस कारण होता है गाइस, क्योंकि जो एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन होता है, अगर आपके बॉडी में कोई ऐसा फॉरेन पार्टिकल है जो इन्वेड कर गया है, किसी कारणवश अंदर आपकी बॉडी के एंटर कर गया है, तो उन्हीं को किल करने के लिए जो एंटीबॉडीज़ हैं वो रिलीज़ होते हैं और इन्हीं एंटीबॉडीज़ के रिलीजन से जो है वो फीवर होता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे आपका एक, एक और क्वेश्चन निकल कर आता है कि बुखार को सही करने के लिए जिन दवाओं का आमतौर पर प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहा जाता है, तो उनको कहा जाता है एनाल्जेसिक्स, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, यदि एक साधारण लोलक यानी कि पेंडुलम की लंबाई बढ़ा दी जाती है तो इसका अपवर्तन काल में क्या बदलाव होगा? यानी एक सिंपल पेंडुलम है, अगर उसकी लेंथ बढ़ा दी जाती है जिसे वो बंधा हुआ है तो उसका जो टाइम पीरियड है उसमें क्या बदलाव होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो आपका करे सॉरी यहाँ पे चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। सबसे पहला ऑप्शन है बढ़ेगा, ऑप्शन नंबर टू है घटेगा, ऑप्शन नंबर थ्री है बदलता रहेगा और ऑप्शन नंबर फोर है समान रहेगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आपका निकल कर आता है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बढ़ेगा। जब भी आप किसी पेंडुलम की जो लेंथ है उसकी अगर इंक्रीज कर देते हैं तो ऑलवेज जो टाइम पीरियड है वो बढ़ जाता है। अब देखिए आप कैलकुलेट कैसे करेंगे और कैसे मेजर करेंगे कि इसकी जो लंबाई है, लंबाई बढ़ने या घटने के बाद क्या होगा, ठीक है। इसको कैलकुलेट करने के लिए एक फार्मूला है, फार्मूला है आपका टी, टी मीन्स होता है टाइम पीरियड, तो T is equal to two pi Under root L upon G ठीक है। एल क्या है यहाँ पे? एल है लोलक की लंबाई, यानी कि जो पेंडुलम है उसकी लेंथ, ठीक है। जी क्या है आपका? गुरुत्वीय त्वरण, ठीक है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और टू पाई जो है उसकी वैल्यू आप जानते हैं थ्री पॉइंट फोर्टीन। तो अब एग्जैक्टली होता क्या है, देखिए जब आप किसी भी चीज़ की जो है वो लंबाई लंबाई अगर ये देखिए लेंथ है, और length is time period is directly proportional to L, ठीक है, लेंथ। तो अब देखिए अगर लेंथ अगर आप बढ़ाते हैं तो टाइम पीरियड ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ से आपके एक और तरीके का क्वेश्चन आते हैं, आपसे कहा जा सकता है कि अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी किसी कारण अगर इंक्रीज हो जाती है तब क्या होगा, ठीक है। हालांकि ये जो चीज़ें हैं देखिए जो रियलिस्टिक चीज़ें हैं, और सॉरी अगर आपके क्वेश्चन में कोई ऐसी चीज़ें हैं जो रियलिस्टिक नहीं है लेकिन आपको फिर भी क्वेश्चन में मेंशन किया है तो आपको उसको ऐसे ही अज्यूम करना है एज इट इज़ जैसा क्वेश्चन में मेंशन है, ठीक है। तो अगर आपसे कहा जाए कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कम हो रहा है, बढ़ रहा है, तो फिर टाइम पीरियड क्या होगा? जैसे अर्थ के ऊपर ना हो करके अगर मून पर चला जाए तो वहाँ पर अगर पेंडुलम का जो आवर्त काल है यानी कि जो टाइम पीरियड है उसमें अगर बदलाव होता है तो आप उसके ग्रेविटेशनल जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है इस पर क्या फ़र्क पड़ेगा? तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं, तो वहाँ पर भी, वहाँ पर भी, भी आपको इसी टाइप के जो लॉजिक है वो यूज़ करने होंगे विद दिस फॉर्मूला, ठीक है। चलिए मेरे ख्याल से जो कॉन्सेप्ट है आप सभी को क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, कार्य करने की दर या ऊर्जा स्थानांतरण की दर को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। सबसे पहला शक्ति, ऑप्शन नंबर टू कृत कार्य, ऑप्शन नंबर थ्री है आवेग और ऑप्शन नंबर फोर है बल। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन यानी कि शक्ति यानी कि पावर। तो देखिए किसी भी यूनिट टाइम में किए गए के, किसी भी ऑब्जेक्ट के द्वारा यूनिट टाइम में परफॉर्म किए गए किसी भी कार्य को शक्ति यानी कि पावर या सामर्थ्य कहा जाता है, ठीक है। एक चीज़ और कि कार्य करने की दर को भी पावर कह सकते हैं, यानी कि वर्क डन की जो रेट है उसको भी आप क्या कहेंगे, पावर, ठीक है। इसका जो यूनिट होता है वो होता है जूल पर सेकेंड या फिर आप उसे वाट भी कह सकते हैं, ठीक है। ये एक आदिश राशि है, ठीक है, ये भी आपको जाना बेहद ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इससे रिलेटेड थे वो सभी डिस्कस कर लिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भार की एसआई इकाई क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके ऑलरेडी जूनियर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है यूपी टेट के, और आपके क्योंकि भाई वैकेंसी आपकी आपकी क्या है UP TET six to eight के लेवल की ही आने वाली है, तो वैकेंसी आपके जब सिक्स टू एट के लेवल की ही आई है तो आपको ये देखना है कि आपके यूपी टेट से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे वो क्या है। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं कि भार की एसआई इकाई क्या है, एसआई यूनिट आपको बतानी है भार की, ठीक है। चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। पहला है किलोग्राम, दूसरा है न्यूटन, तीसरा है राम, सॉरी।
ओम, ठीक है, और ये है आपका डाइन, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आपका निकल कर आता है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि न्यूटन, यानी कि भार की जो ऐसा यूनिट है वो है न्यूटन, ठीक है। अगला देखिए, यहाँ पे कुछ भौतिक राशियाँ हैं जिनका आपको यूनिट जानना बेहद ही ज़रूरी है। जैसे कि लंबाई का क्या होता है, लेंथ का होता है मीटर, ठीक है, द्रव्यमान का होता है केजी, ठीक है, टाइम का होता है सेकंड, विद्युत धारा का होता है एम्पियर और तापमान का होता है केल्विन। हम ऐसा यूनिट की बात कर रहे हैं, ठीक है। ज्योति तीव्रता का होता है कैंडेला और पदार्थ की मात्रा का होता है मोल, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट यूनिट्स थे जो आपको जाना ज़रूरी था। अगला क्वेश्चन देखिए, 10 वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदुओं पर अगर 5 सी के चार्ज को स्थानांतरित करने में कितना कार्य करना पड़ता है, ठीक है। यानी कि टेन वोल्ट जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस है दो पॉइंट्स के बीच में, अगर वहाँ पे 5 कूलम जो है वो चार्ज लगाया जाता है तो उसको उस चार्ज को ट्रांसफ़र करने के लिए कितना कार्य जो है वो करना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप सभी की स्क्रीन पे चार ऑप्शन हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है 50 एम्पियर, ऑप्शन नंबर टू है 50 कूलम, ऑप्शन नंबर थ्री है 50 जूल और ऑप्शन नंबर फोर है 50 वोल्ट। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 50 जूल। कैसे निकालेंगे आप, तो वर्क डन का जो फॉर्मूला है यहाँ पे W is equal to potential difference into charge, ठीक है। अब देखिए कि वर्क डन के फॉर्मूला में आपको जस्ट वैल्यू पुट कर देनी है, सारी चीज़ें आपके क्वेश्चन में ही दी हुई हैं। अगर क्वेश्चन यहाँ पे आपको समझ आ जा रहा है तो आधा क्वेश्चन आपका आंसर आपको वैसे ही पता चल गया। तो वर्क डन का फॉर्मूला है पोटेंशियल डिफरेंस इनटू चार्ज, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, टेन कूलम और चार्ज कितना है फाइव, ठीक है। तो दोनों का आपने जब मल्टीप्लाई किया तो आपका आया फिफ्टी। फिफ्टी आप इजीली कैलकुलेट कर लेंगे, लेकिन यूनिट यहाँ पे कैसे पता चलेगी, तो यूनिट क्या है आपकी वोल्ट इंटू कूलम, और वोल्ट और वोल्ट और कूलम जो है वो किसकी सब यूनिट्स में आती हैं, जूल की। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो होगा फिफ्टी जूल। तो क्वेश्चन के according option number three is correct. अगला क्वेश्चन देखिए, यदि कॉइल का प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस, किसी भी कॉइल का रेजिस्टेंस अगर 750 ओम है तो 220 वोल्ट स्रोत से इलेक्ट्रिक कॉइल में कितना धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। एक कॉइल है जिसमें रेजिस्टेंस 750 ओम है और उसमें एक स्रोत है यानी कोई बैटरी वगैरह है जिसमें से दो सौ दो सौ बीस वोल्ट जो है वो धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। तो आपको बताना है आंसर। चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे, 0.29 ampere, option number two 2.9 एम्पियर, ये भी नहीं, यहाँ पे सिर्फ एम्पियर है, ठीक है, इसको काट दीजिए। ऑप्शन नंबर थ्री है ट्वेंटी नाइन एम्पियर और ऑप्शन नंबर फोर है zero point zero two nine ampere, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू नाइन एम्पियर, ठीक है, ये है ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए इसको आप कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो कैलकुलेट करने के लिए एक फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। ओम्स लॉ अगर आपने पढ़ा होगा तो ओम्स लॉ, ओम्स लॉ जो है वो ये है V is equal to I R, ठीक है। तो V is equal to I का आई आर, इसी फॉर्मूला को और आप थोड़ा सा चेंज कर देंगे तो ये हो जाएगा I is equal to V upon R. अब देखिए, अब कुछ नहीं, सारी चीज़ें आपके क्वेश्चन में दी हुई हैं, आपको जस्ट वैल्यू पुट करनी है। तो V की वैल्यू यहाँ पे क्या दी हुई है, 220, ठीक है, और R की जो वैल्यू है रेजिस्टेंस की वो दी है 750, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, जस्ट इसको मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना और डिवाइड करने के बाद ज़ीरो से ज़ीरो कट जाता है और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आप आए, आपका आएगा ज़ीरो पॉइंट टू नाइन, ठीक है। और बाकी आपका क्या है, वोल्ट को जब आप इसके साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आपकी यूनिट निकल कर आएगी वो होगी आपकी एम्पियर, ठीक है। तो एम्पियर तो ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है तो उसकी कन्फ्यूजन नहीं है, वैल्यू की कन्फ्यूजन थी। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से जो कॉन्सेप्ट था क्वेश्चन का वो आपने समझ लिया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, उद्योग और वाणिज्य प्रतिष्ठानों में उपयोग की जाने वाली ऊर्जा को आमतौर पर किस से दर्शाया जाता है? चार ऑप्शंस आप सभी की स्क्रीन पे। सबसे पहला ऑप्शन है kilo watt hour, option number two है वॉट, ऑप्शन नंबर थ्री है वॉट, या फिर कई लोग उसको वाट भी प्रोनाउंस करते हैं, तो एज यूजुअल जो आपको अच्छा लगे वो आप उसे प्रोनाउंस कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री है जूल और ऑप्शन नंबर फोर है शक्ति। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि किलोवाट आवर। अब क्वेश्चन देखिए एग्जैक्टली पूछ क्या रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि जब आप कोई बिजनेस लेवल पे जब कोई चीज़ें या बिल्डिंग्स हैं आपकी या बिजनेस या बड़े लेवल पे जो आमतौर पे जो एनर्जी यूज़ करी जाती है तो आप इसको किस यूनिट से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उद्योग और वाणिज्य प्रतिष्ठानों में उपयोग की जाने वाली जो ऊर्जा होती है उसको आमतौर पर किलोवाट आवर से दर्शाया जाता है और यह एक किलोवाट आवर यानी कि एक यूनिट जो होती है वन यूनिट, ठीक है, यही जो वन यूनिट होती है इसी को इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल, ठीक है। बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम्स के पर्पसेस से, स्पेशली जूनियर के पर्पसेस से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। तो यहाँ पर हमने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ लेकर आई थी वो सभी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो उम्मीद है आज का जो कॉन्सेप्ट था और क्वेश्चन था वो आप सभी को समझ आया होगा। कोई ऐसा डाउट है जो यहाँ पे आपको चीज़ें समझ नहीं आती या इनअप्रोप्रिएट लगती हैं तो कमेंट बॉक्स में शालीनतापूर्वक आप लिख सकते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों, आज की सीरीज़ को हम आपको यहीं हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और आज अपनी वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। उम्मीद है आपको यहाँ से आपने कई सारी चीज़ें यहाँ से सीखी होंगी और इसके बाद हम जो नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे वो भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो पूरी की पूरी उम्मीद है आप सभी के एग्जाम्स में आने की, ठीक है। और एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है क्योंकि क्योंकि ये वही क्वेश्चन है जो छाँट छाँट कर हम अपने कई सारे एग्जामिनेशंस की सीरीज़ से लेकर आए हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।